चलिए बच्चों, आज हम सब करेंगे Solar System की यानी सौर मंडल की सैर। बच्चों, हमारे सौर मंडल में एक सूर्य है और 8 प्लैनेट्स उसका रिवोल्यूशन यानी चक्कर काट रहे हैं। बच्चों, सूर्य ही Solar System यानी सौर मंडल का केंद्र है और इसीलिए ये फादर ऑफ Solar System यानी सौर मंडल का पिता कहलाता है। बच्चों, जब मैं सूर्य से चलना शुरू करता हूँ तो मैं मिलता हूँ पहले ग्रह बुध से यानी मरकरी से। मरकरी सबसे छोटा ग्रह और पहला ग्रह है सौरमंडल का। ये सूर्य के इतना नजदीक है यानी कि सबसे ज्यादा नजदीक है, इसलिए ये सूर्य का मात्र 88 दिनों में चक्कर काट लेता है। यानी सबसे छोटा साल यानी ईयर की बात करूं तो वो मरकरी पे होता है। बच्चों, मरकरी के पास अपना कोई नेचुरल मून नहीं है। बात करूं अगर मैं दूसरे ग्रह की, जैसे ही मरकरी से थोड़ा आगे चलेंगे तो आपको दूसरा ग्रह मिलेगा ना, वीनस, जिसका नाम है शुक्र, जिसे हम सबसे चमकीला, सबसे गर्म मॉर्निंग स्टार या इवनिंग स्टार भी कहते हैं, सुबह का तारा या सांझ का तारा, जिसका कोई नेचुरल मून नहीं है। यानी बच्चों, अभी तक के दो ग्रहों के कोई भी नेचुरल मून हमें नहीं मिले। जैसे ही मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ बच्चों, मैं पहुंचता हूँ अपनी पृथ्वी पर, यानी कि नीले ग्रह ब्लू प्लेनेट पर, जिसके पास है एक नेचुरल मून। अर्थ से जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ेंगे बच्चों, हमारी मुलाकात होगी चौथे ग्रह से, मंगल ग्रह से, जो बहुत इतराता है, जिसके पास उसके दो नेचुरल मून हैं, फोबोस और डीवोस। इसी बात पर तो बहुत इतराता है ये मंगल ग्रह। इसके पास अपना कलर है रेड कलर, इसीलिए इसे रेड प्लेनेट कहते हैं। बच्चों, मार्स यानी मंगल की मिट्टी में आयरन की मात्रा ज्यादा है। जी हाँ बच्चों, वही आयरन की मात्रा जो आपके ब्लड में पाई जाती है, यानी आपके खून में, रक्त में। आयरन की मात्रा की वजह से ही तो रक्त लाल होता है, इसीलिए मार्स को हम रेड प्लेनेट कहते हैं, क्योंकि दूर से मार्स यानी मंगल भी लाल कलर का दिखता है। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, मुझे मिलता है सौर मंडल का दैत्य यानी जुपिटर। इन्हीं प्लेनेट को तो आप जिएंट प्लैनेट्स कहेंगे, यानी अब जिन भी प्लैनेट से आपकी मुलाकात होगी वो सौरमंडल के जिएंट प्लैनेट्स यानी दैत्य कहलाते हैं, क्योंकि इनका साइज बहुत बड़ा है। बच्चों, सबसे बड़े ग्रह सौरमंडल के जुपिटर से जब हम मिले तो हमने जाना कि सौरमंडल के इस सबसे बड़े ग्रह के पास है लगभग 84 नेचुरल मून्स। बृहस्पति के इन 84 मून्स को देखकर हमने जब उनके बारे में जाना तो पता लगा कि उसके सबसे बड़े मून का नाम है गैनीमीड, जो अकेला इतना बड़ा है कि मरकरी से भी ज्यादा बड़ा। तो बच्चों, हम और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमें मिलता है सैटर्न यानी शनि। शनि के पास गैस के छल्ले पाए जाते हैं। ये सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है बच्चों। इसके पास भी लगभग 83 मून्स हैं, 83 मून्स। इसका भी सबसे अद्भुत और सबसे बड़ा मून है बच्चों टाइटन। गैनीमीड के बारे में बताया था ना मैंने आपको, जुपिटर का सबसे बड़ा मून, वो सौरमंडल का सबसे बड़ा मून है बच्चों गैनीमीड। अभी हम सैटर्न यानी शनि के सबसे बड़े मून की बात कर रहे हैं, टाइटन की। ये भी साइज में बहुत बड़ा है बच्चों। चलते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि सातवां ग्रह कौन सा है, यूरेनस। जैसे ही हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं हमें मिलता है यूरेनस, जिसका नाम है अरुण। यूरेनस को sleeping planet of solar system यानी सौर मंडल में सोता हुआ ग्रह भी कहा जाता है। ऐसा क्यों होता है बच्चों, ये हम आपको क्लास में बताएंगे। वीनस के बारे में मैंने आपको बताया था, शुक्र ग्रह बहुत गर्म होता है, चमकीला होता है, सांझ का तारा, सुबह का तारा भी कहते हैं। ये भी हम आपको क्लास में बताएंगे। चलिए यूरेनस से यानी अरुण से थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है समुद्र का देवता वरुण, यानी कि सबसे ठंडा और सबसे दूर स्थित सौरमंडल का ये ग्रह। सूर्य से बहुत दूर होने के कारण इस पर सूर्य की किरणें पहुंच नहीं पाती, इसीलिए नेपच्यून यानी वरुण सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। तो बच्चों, सौरमंडल की ये अद्भुत जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।